डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्यूशु द्वीप पर आया सात दशमलव एक तीव्रता का भूकंप। हाल ही में दक्षिणी Japan के Kyushu द्वीप पर सात दशमलव एक तीव्रता का भूकंप आया है। इसके बाद सुनामी के लिए चेतावनी जारी की गई है। इस भूकंप का केंद्र Japan के दक्षिणी मुख्य द्वीप क्यूशु का पूर्वी तट था। बता दें कि मौसम विज्ञान एजेंसी ने Kyushu के दक्षिणी तट एवं निकटवर्ती शिकोकू द्वीप पर लगभग एक मीटर तक ऊंची लहरें उठने की संभावना जताई है। हालांकि कागोशिमा प्रांत में सेंडाई परमाणु संयंत्र में कोई असामान्यता नहीं पाई गई है, जिससे परमाणु संयंत्र का संचालन जारी रहेगा। चलिए अब जानते हैं विगत वर्षों में Japan में आए मुख्य भूकंप के बारे में। भूकंप और सुनामी Japan के इतिहास की सबसे घातक प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। Japan में हर वर्ष लगभग पंद्रह सौ भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। वर्ष अठारह सौ छियानवे में इवाते प्रांत के तट पर आए बड़े भूकंप और सुनामी से लगभग अट्ठाईस हजार पाँच सौ लोगों की मृत्यु हो गई थी। मार्च दो हज़ार ग्यारह में नौ दशमलव शून्य तीव्रता के भूकंप के बाद सुनामी ने ओकुमा में फुकुशिमा दाइची परमाणु ऊर्जा संयंत्र को जलमग्न कर दिया था। चलिए अब जानते हैं Japan में भूकंप आने के कारण। यह द्वीपीय राष्ट्र पैसिफिक रिंग ऑफ फायर पर स्थित है, जो दुनिया का सबसे सक्रिय भूकंप टेक्टोनिक बेल्ट है। इस रिंग ऑफ फायर के भीतर प्रशांत प्लेट, यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट सहित कई टेक्टोनिक प्लेटें हैं, जिससे भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट और सुनामी आती हैं। चलिए अब जानते हैं Japan के बारे में। यह पूर्वी एशिया में स्थित एक द्वीपीय देश है जिसकी राजधानी टोक्यो है। यह प्रशांत महासागर, ओखोटस्क सागर, Japan सागर और पूर्वी चीन सागर से घिरा हुआ है। इसमें चार मुख्य द्वीप हैं, होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू और Kyushu. अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Japan के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भूकंप और सुनामी Japan के इतिहास के सबसे घातक प्राकृतिक आपदाओं में से एक हैं। दो, Japan में हर वर्ष लगभग पंद्रह सौ भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।